हेलो मेरे क्लास इलेवन के दोस्तों, आपने हमारी सोशियोलॉजी के बुक वन के चैप्टर थ्री का देखना शुरू कर दिया है ना? Understanding Social Institutionसमाजिक संस्थाओं को समझना। ये संस्थाएँ पाँच टाइप की होती हैं। सबसे पहले आता है परिवार, विवाह, नातेदारी, फिर आता है कार्य और वर्क, और फिर राजनीति, पॉलिटिक्स, रिलीजन, धर्म या और शिक्षा, एडुकेशन। तो हमारे पहले वीडियो में हमने परिवार, विवाह, नातेदारी को डिटेल में समझा, इसको आप ज़रूर देख लेना। आज के वीडियो में हम देखेंगे कार्य और अगले वीडियो में इन तीन टॉपिक को कवर करेंगे। बेसिकली हमने चैप्टर थ्री को तीन वीडियो में बांटा है, इनको ठीक तरह से देख लो एक बार। और इसको आप याद रखो हमेशा कि सोशियोलॉजी में हम जो भी चीज़ देखेंगे उसको हम दो दृष्टिकोण से देखते हैं। सबसे पहले है प्रकार्यवाद या फंक्शनलिज्म, जो कहता है सारी दुनिया तालमेल से बनी हुई है, समाज में तालमेल है, लोग एक दूसरे के साथ रिश्ता बनाकर शेयरिंग एंड केयरिंग कर कर उसमें सबकी भलाई होती है। और दूसरा है कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी, जो कहता है नो शेयरिंग नो केयरिंग, लोग सिर्फ मारामारी करते रहते हैं संसाधनों के लिए, मुझे और मुझे और, ये तो घर घर की कहानी है, उनका कहना है। तो ये जो दो थियरी है, एक है तालमेल का और दूसरा है कॉन्फ्लिक्ट, मुझे और मुझे और की। इसको आप बिल्कुल याद रखना ताकि हम इसको अप्लाई कर सकें कार्य पर। तो कार्य है, ये भी एक सामाजिक संस्था है, कार्य तो हर कोई करता है और कार्य में तीन चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है। नंबर वन है परिश्रम या लेबर, जो है फिजिकल भी हो सकता है और वो मेंटल भी हो सकता है। नंबर टू है कुछ पेमेंट, एक सैलरी मिलना या ना मिलना। और नंबर थ्री है कि कुछ चीज़ें इससे उत्पादन होनी चाहिए, वस्तु या सेवा उत्पादन होनी चाहिए। तो पुराने समय में काम कैसे होता था, या तो लोग एग्रीकल्चर करते थे या पशुपालन करते थे, कोई घर में बुनकर का काम करते थे, तो कोई कुम्हार का काम करते थे, पॉटरी करते थे, कोई एम्ब्रॉयडरी करते थे, कोई रोज़मर्रा की चीज़ें बनाते थे और उनको हाट में ले जाकर बेचते थे। तो पुराने काल में कोई स्कूल नहीं था ये सब सिखाने के लिए, लोग किसी अच्छे कारीगर के साथ शिक्षा नबीसी करते थे और ये इतना इंटेंसिव होता था कि जो अप्रेंटिस था वो हर चीज़ के बारे में जान जाता था, सुई धागा हो या रंग, पेपर, ब्रश, सब चीज़ के बारे में उसकी पूरी जानकारी होती थी। एटीन सेंचुरी आते आते हुआ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, औद्योगिक क्रांति, और औद्योगिक क्रांति के साथ काम करने में बहुत बड़ा एक ट्रांसफॉर्मेशन, एक रूपांतर आया। औद्योगिक क्रांति आपको याद है ना, मशीनें आ गई, मशीनें बनने लगी और ये मशीन हर क्षेत्र में आने लगी। ये देखो, पहले हम जो हल चलता था, कितनी स्पीड में हल चलता था, धीरे धीरे लोग कैसे काम करते थे, और अब देखो मशीन कैसे काम करती जा रही है। एक मशीन ने दस लोगों का काम करना शुरू कर दिया, तो ये दस लोग कहाँ जाए, वो चल पड़े शहर की तरफ, क्योंकि उनके सुना था शहर में बड़े-बड़े फैक्ट्री हैं, वहाँ काम मिल जाता है। फैक्ट्री में आकर तो वो चौंक गए, जो काम वो गांव में महीनों में करते थे, हफ्तों में करते थे, वहाँ ये मशीन धनाधन ये काम कर रही है, फटाफट एकदम कपड़ा बन रहा है, देखो कितना और वॉल्यूम कितना कपड़े का बन रहा है। तो इसको देखकर एक बात तो उनके दिमाग में बिल्कुल अच्छी तरह से आ गई, और वो है कि मशीन के साथ काम करना है तो काम का तरीका हमें बदलना ही पड़ेगा।
तो पुरातन और आधुनिक समय के काम देख रहे हो ना आप? एक और एग्जाम्पल दूँ अच्छी तरह और समझने के लिए। देखो, जूते बनाने, पहले जूते कैसे बनते थे? घर में कार कारखाना होता था छोटा सा, और वहाँ एक ही कारीगर पूरे जूते को बनाता था, पूरा टाइम लेकर समझ समझ कर। और फिर आए फैक्ट्री फैक्ट्री में तो अलग अलग लोग अलग अलग काम कर रहे हैं, कोई अपर बना रहा है, कोई सोल बना रहा है, कोई फिटिंग कर रहा है, कोई उसको पैकिंग कर रहा है, और जैसे ही जूता बन रहा है फटाफट उसको पैक करके कस्टमर के पास भेजना। तो पूरा काम करने का जो तरीका है ये पूरा बदल गया ना। तो पहले कैसा होता था कि एक ही व्यक्ति पूरे काम को करता था और पूरे काम को जानता था। और नए आधुनिक समाज में क्या हुआ? Distribution of work, division of labour. इसका मतलब एक व्यक्ति एक ही काम करेगा और करता ही जाएगा, करता ही जाएगा जब तक कि वो उस पर एक्सपर्ट ना बन जाए। देखो कितने सारे एक्सपर्ट्स हैं। और इस कुशलता से मिला वर्क फ्लो एफिशिएंसी, कार्य निष्पत्ति बड़ी जल्दी जल्दी होने लगी। पर ये क्यों हुआ? ये इसलिए कि हर उद्योगपति चाहता था कि मशीन पे मैंने इतना खर्चा किया है, मुझे तो इसमें अधिक मुनाफा चाहिए, I want to make greater profits. और ये प्रॉफिट जो बनेगी बाजार, जब बाजार में जब हम सप्लाई चेन यूज़ करेंगे। सप्लाई चेन का मतलब फटाफट रॉ मटेरियल लो और उसको फैक्ट्री में पहुंचाओ, फैक्ट्री में फटाफट प्रोडक्ट बनाओ और फटाफट प्रोडक्ट को कस्टमर तक पहुंचा दो। तो ये जो एक कड़ी है ना, श्रृंखला है, आपूर्ति श्रृंखला, इसको कहते हैं ये सप्लाई चेन या आपूर्ति श्रृंखला है। सप्लायर से, मैन्युफैक्चरर से, डिस्ट्रीब्यूटर से, रिटेलर से कस्टमर तक कितनी जल्दी पहुंचाया जा सकता है। और इसके लिए ज़रूरत है तीन चीज़ें। सबसे पहले सबसे पहले ज़रूरत है जल्दी से जल्दी काम होना चाहिए। नेक्स्ट ज़रूरत है गुणवत्ता होना चाहिए, क्वालिटी प्रोडक्शन होना चाहिए। और तीसरा, बाज़ार में हम कितनी जल्दी पहुंचा सकते हैं। इन तीनों पॉइंट को एक बार फिर से देख लो। तो औद्योगिक क्रांति में ये तीनों जो ज़रूरतें थी ये पूरी कैसे हुई, इसको देखते हैं। नंबर वन, एक ही बंदा एक ही काम करता था और वो उस काम को सारा दिन करता रहता था। ये देखो, एक मशीन पे एक जगह पे खड़े हैं और वही काम दिन भर करते रहते हैं। तो आधुनिक समय में एक ऐसा टाइम भी आया आ गया है कि जहाँ मशीनें ही पूरा काम करती है। इसको देखो, ये देखो, मशीन ही पूरा बना रही है टॉय को। ये जो खिलौना है रॉकेट, आपके घर में अगर बच्चा हो आपने देखा होगा इस तरह का, ये मशीन ही इसको बना रही है और ट्वेंटी फोर सेवन ये मशीन इसको बना सकती है। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा, अगर मशीन सारा काम कर लेगी तो मानव क्या करेंगे? बिल्कुल अच्छा सवाल है। और मानव काम क्या करेंगे? मानव सुपरविजन करेंगे। ये सारे काम का सुपरविजन, मॉनिटरी, निगरानी, ये सब करना चाहिए। तो हमने क्या देखा, पुरातन समय में एक व्यक्ति पूरे काम को जानता था और करता था। That was the pre industrial society. और आधुनिक समय में क्या हुआ कि कंपनी में असेंबली लाइन प्रोडक्शन होना ज़रूरी है। Number two, distribution of work होना ज़रूरी है, एक बंदा एक ही काम करेगा। और नंबर थ्री, अच्छी तरह मॉनिटरिंग और सुपरविजन ताकि काम फटाफट हो सके।
अब आपको याद है ना, हम जो भी देखेंगे हम उसको दो दृष्टिकोण से देखेंगे, याद आ रहा है? तो पहले चलो देखते हैं प्रकार्यवाद क्या कहता है काम के बारे में। उनका कहना है कि सब मिलजुल कर काम करें तो सबका भला है, सोसाइटी भी आगे बढ़ेगी और इंडिविजुअल भी आगे बढ़ेगा, ये उनका कहना है। और संघर्षवाद तो बिल्कुल ऑपोजिट, वो कहते हैं पूरा समाज असमान है, जो रिसोर्स का मालिक है वो तो खूब मुनाफा कमाता है और जो कर्मचारी है, श्रमिक वर्ग है, उनको तो केवल एक फिक्स सैलरी मिलती है, तो जिसकी शक्ति अधिक वही जीतता है, ये संघर्षवाद का कहना है। अब आपकी बारी, आप अब खूब सारे उदाहरण सोचो जिसके बारे इन जो हमने पढ़ा है वर्क के बारे में, इस पर आप खूब सारे उदाहरण सोचो और जितने उदाहरण आप सोच सकोगे ना, आप देखोगे आपकी अंडरस्टैंडिंग एकदम क्लियर होती जा रही है। और आप जब आंसर लिखोगे क्या बढ़िया आंसर लिखोगे, I promise you that. ये रहा आपका सारांश। Thanks for watching. KseKoshish.